ला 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 ला। तू तू है वही दिल ने जिसे अपना कहा, तू है जहाँ मैं हूँ वहाँ, अब तो है जीना तेरे बिन है सजा। हो मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह, फिर होना जुदा, हाँ ये वादा रहा।
तू सफर।
हाय गाइस, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला मेकअप लुक। ये जो मेकअप लुक है मैंने साड़ी के साथ किया है। आप इसको लहंगे के साथ, ड्रेस के साथ कैसे भी कर सकते हो। एक्चुअली ये ना मेरे साड़ी के साथ भी जा रहा है, लाइक इसमें देखो ब्लू है और इसमें भी ब्लू है, तो ये अच्छा मैच हो गया। मुझे नहीं पता था ये मैच होने वाला है, बट हो गया। ओके, तो I hope ये मेकअप लुक आप लोग को पसंद आ रहा होगा। मुझे अच्छा लगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताना कि आप लोगों को कैसा लग रहा है। अगर नहीं अच्छा लगा तो भी बता देना, कोई बात नहीं, ठीक है। तो अगर आपको ये मेकअप लुक पसंद आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना और लाइक ज़रूर से करना। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बेल बटन हिट कर देना, क्योंकि मैं आगे भी बहुत अच्छे अच्छे लुक शेयर करूँगी आपके साथ। और अगर आप जानना चाहते हो कि मैंने ये लुक कैसे अचीव किया है तो वीडियो को एंड तक देखना। मैंने बहुत अच्छे से आपको सारे स्टेप्स क्लियरली बताए हैं, तो आप भी इस लुक को अचीव कर सकते हो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start the video.
चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना मैंने ये ब्यूटी ऑयल लिया है। ब्यूटी ऑयल नहीं है यार ये ये फेशियल ऑयल है, सॉरी फेशियल ऑयल लिया है जो है द ब्यूटी को का। हाँ, तो इसको ना मैं बहुत अच्छे से अप्लाई कर लूँगी अपने पूरे फेस में, क्योंकि अभी ना मेरा फेस बहुत ड्राई सा फील हो रहा था। इसके बाद मैंने लिया है ये लैक्मे का फाउंडेशन। और ना फाउंडेशन मैंने बैक ऑफ the hand इसलिए लिया है क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा ड्राई फील हो रहा था और ज़्यादा प्रोडक्ट ले लूँगी ना तो फिर एकदम ही ड्राइनेस जैसा लगने लगेगा पूरा फेस। तो मैंने थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लिया है, उसको ब्लेंड किया है, फिर ज़रूरत होगी तो फिर से लूँगी, बट फ़िलहाल थोड़ा थोड़ा। हाँ, उसके बाद आज मैंने कंसीलर भी बैक ऑफ the hand लिया है और वो भी बहुत थोड़ा थोड़ा लिया है क्योंकि ब्लेंड करने के बाद अगर ज़रूरत होगी तो फिर से ले सकते हैं, बट अगर ज़्यादा पैचीनेस होने लग गया तो फिर उसको ना ठीक करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इतना टाइम वेस्ट क्यों करना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लो और बस करते रहो, ठीक है। तो इसको भी मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी।
उसके बाद मैं अपने नेक रीजन को भी करूँगी, क्योंकि अगर नेक पे नहीं किया ना तो नेक और फेस एकदम अलग ही चमकता है, तो इसलिए मैं अपने नेक एरिया में भी फोकस करने वाली हूँ। उसके बाद कंसीलर लेके ब्रश से मैं अपने आई लिड में लगा लूँगी। वो एज अ आई प्राइमर की तरह काम करेगा, जिसकी वजह से मेरा मेकअप जो है वो एकदम पॉप करने वाला है। पता नहीं पॉप करेगा कि नहीं, बट हाँ आईलिड्स में मैं इसको अप्लाई करूँगी एज अ प्राइमर, ठीक है। इसके बाद मेरा आई शेडो का नंबर आएगा, नहीं इसके बाद मेरा लिप बाम का नंबर आएगा। मैं एक्चुअली लिप बाम लगाना भूल गई थी, और लिप बाम है ये बायोटिक का, ये मेरा फेवरेट लिप बाम है। इसका जो कलर है ना वो मुझे बहुत पसंद है। ना एक येलो शेड लेके मैं अपने ऊपर क्रीज लाइन है ना वहाँ पे अप्लाई करूँगी, और उसके बाद उसी से मिलता हुआ एक शेड है ऑरेंज है कुछ ऐसा, तो उसको मैं अप्लाई करने वाली हूँ अपने आईज़ में। देन इसके बाद मैं लेने वाली हूँ अपना एक ब्लैक कलर का शेड और उसको मैं आउटर लाइन डिफाइन करूँगी। बट मेरा पैलेट देखा आपने, ये टूटा हुआ पैलेट है, इसकी वजह से मैं आपको शेड नहीं दिखा पा रही हूँ। तो ना ये ब्लैक जो शेड है ना उसको बहुत ही थोड़ा थोड़ा लेना है, ताकि ये ना एकदम से वो ना हो, मतलब पैचीनेस ना हो जाए इसमें, क्योंकि ना ब्लैक ना ब्लेंड करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। फिर ये ब्लू कलर का शेड लिया है मैंने और इसको मैंने अपनी इनर लिड में अप्लाई किया है। और उसके बाद तो मेरा फेवरेट शेड आने वाला है, ये जो शिमरी शेड है ना ये मेरा फेवरेट है, मुझे ना बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये। ये I look मैंने किया ही इसलिए ताकि मैं इस शेड को यूज़ कर सकूँ, मुझे ये करना ही था आज, है ना। तो इसके बाद ये वाला जो शेड है ना ये थोड़ा सा ब्राउन ऑरेंज का टिंट है इसमें, इसको लेके मैं थोड़ा सा इसको आउटर कॉर्नर से लेके थोड़ा अंदर तक को कोई भी हार्श लाइन अगर दिख रहा हो और अगर ब्लेंडिंग ठीक से नहीं हो तो अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आई मेकअप में ना जितना ब्लेंड करो उतना ही अच्छा है। उसके बाद ये हाईलाइटर को मैंने इनर कॉर्नर में अप्लाई किया है और थोड़ा सा यहाँ पे आईज़ के अराउंड किया है ताकि हाईलाइट हो जाए। और बिंगो मेरे पास ना एक पेंसिल है इस कलर की, ब्लू कलर की, तो ना मेरे वो आई मेकअप के साथ बहुत अच्छा जा रहा था, तो मतलब मेरा तो काम बन गया। फिर उसको स्मज कर लिया मैंने। उसके बाद मैंने आ, ये लिया है आईलाइनर, ये कलर फील का आईलाइनर है। मैंने ना बहुत ही थिन लाइन ड्रॉ की है क्योंकि बहुत थिक लाइन मुझे मतलब कभी-कभी ना मुझे थोड़ा सा थिन लाइन पसंद रहता है। और उसके बाद ये मेरा हमेशा वाला मस्कारा है मेबलिन का। आप चाहो तो आई लैशेज़ भी लगा सकते हो, बट ना मैं दिखाना चाहती थी कि बिना आई लैशेज़ बिना आई लैशेज़ के भी आप अपना मेकअप कर सकते हो और अच्छा ही लगता है। मतलब अगर आप चाहो आई लैशेज़ लगाना तो लगा सकते हो और अच्छा लगेगा, बट अगर मतलब नॉर्मली हम आई लैशेज़ नहीं लगाते हैं ना ज़्यादा, इसकी वजह से मैंने नहीं लगाया, समझ गए ना आप, ठीक है। उसके बाद ये एक कॉन्टोर स्टिक है, इसको मैंने अपने फेस के अराउंड अप्लाई किया है, जो जो एरिया में आप देख सकते हो, तो ना ये एक वार्मथ दे देगा अपने फेस को। तो अभी इसको भी मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो मेरे पास है ये वाला ब्रश और इससे मैं एकदम स्लोली स्लोली इसको ब्लेंड करूँगी। और ये प्रोडक्ट भी मैंने थोड़ा थोड़ा ही लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। उसके बाद मैं थोड़ा सा अपने नोज़ को भी कॉन्टोर करूँगी। कॉन्टोरिंग की ना मुझे ख़ास मुझे लगता नहीं है मतलब ज़रूरत होती है मेरे को, बट फिर भी मैंने किया है। और थोड़ा सा नोज़ के अराउंड भी कर लेंगे ताकि नोज़ थोड़ी सी और स्ट्रक्चर्ड लगे। कॉन्टोरिंग मुझे बहुत अच्छे से आती भी नहीं है फॉर वेरी फ्रैंक। हाँ, उसके बाद ना ये जो शेड है ना, ये आई शेडो पैलेट में ना ब्लश शेड लिखा हुआ था, तो मुझे लगा ना ये ऑरेंजेस का थोड़ा सा शेड है तो ये ना वार्मथ देगा फेस को, तो इसलिए मैंने आज ये वाला एज अ ब्लश यूज़ किया है। देन ये हाइलाइटर है वेट एंड वाइल्ड का, और उसके बाद इसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ये भी ना बहुत थोड़ा थोड़ा लूँगी क्योंकि ना हाइलाइटर ज़्यादा हो जाता है ना तो वो कैमरे में तो अच्छा लगता है, बट रियल लाइफ में ना वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, मतलब ऐसे चमकने लगता है, बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड लगता है। तो इसलिए मैं ना थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट ही लूँगी और उसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ज़रूरत होगी तो फिर से लेंगे, मैं आज ये बहुत ज़्यादा बोल रही हूँ ना कि ज़रूरत होगी तो फिर से लेंगे। चलो इसके बाद है ये सेटिंग स्प्रे। ये है हमारा स्विस ब्यूटी का सेटिंग स्प्रे। ये जब हमारा मेकअप अच्छे से सेट हो जाएगा उसके बाद मैं भूल गई थी वाइट काजल लगाना, इससे आइज़ थोड़ी बड़ी लगती है ना। जो मैंने लिपस्टिक का शेड लिया है ना वो इनसाइट कॉस्मेटिक्स का है ज़ीरो वन, और ये कंप्लीट होता है हमारा मेकअप लुक। ये जो साड़ी पहनी है मैंने और ये आ, साड़ी के अकॉर्डिंग बिंदी एंड झुमका सब मैंने ड्रेप कर लिया है। और आई होप आपको ये लुक पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। ये भी मैंने पहले ही बोला था, मैं फिर से बोल रही हूँ। So guys take care, bye bye and lots of love to you, bye.